कि अंड लो दूस्तोः आज इस पृडियो में बात करेंगे इंट्र्डुक्शन तो एथिकल एक इंट्रुक्शंट ए्कस टाइपस ओफ हैकर वैस्ट डूस्तोः एस वीडियो मैं इंट्रुक्शन और टाइपस ओफ हैकर को शौर फें बताऊंगो अगर आप चाहते हो कि मैं ethical hacking पे अलग से पूरी detail वीडियो बनाऊं तो comment कर सकते हो So, ethical hacking होती क्या है? Ethical hacking सेवाए business और government network को ऐसे हम लोग से बचाना और high data production प्रदान करने के लिए एक solution देती है हम ethical hacking के माध्यम से data को चोरी होने या तुरिपोग होने से रोग सकता है कमजोरियों या कमजोर point की पेचान कर सकते हैं और स्वर्चित network लागूप कर सकते हैं और data की स्वर्चा कर सकते हैं तो बात करते हैं hackers कितने type के होते हैं? Hackers तीन type के होते हैं White hat hackers, Gray hat hackers, Black hat hackers उपर introduction में हमने hacking के बारे में fundamental information को cover करने का प्रियास किया है एक बार जब आप hacking के बारे में पढ़ना शुरू कर देते हैं तो आप सीखने और समझे में अधिक रूची लेने लगेंगे कि चीज़े कैसे काम करती है और जब सीखने की बात आती है तो किताबों कोई हरा नहीं सकता यहां मैं top 7 ethical hacking books के बारे में बताऊंगा जिनके थूँ आप knowledge gain कर सकते हैं और कुछ system को hack कर पाएंगे और loopholes के बारे में भी जान पाएंगे याद रखे बिना permission के hacking करना एक serious अपराद है दोस्तों मैंने इस book को randomly adjust करा है तो यह मत सोचना कि first number के book best है तो पहली book है penitation testing of hands on introduction to hacking यदि आप hacking के लिए नए है तो यह book आपको एक अच्छा introduction प्रदान करेगी और यदि आप experience है तो आपको इसके access की मदद से practical knowledge ज्यादा मिल पाएगी इसमें आपको security weakness ढूनना network में operating system में application में तो second number के book है यदि आप नहीं जान दे कि आतिक लेकिंग के साथ क्या करना है तो यह book आपको आपको चरूरी है author ने detail पर बहुत ध्यान दिया है और पताता है कि कुछ wishes तरीकों से ही क्यों किया जा रहा है बजाए इसके कि क्या क्या जा रहा है हर chapter के end में बहुत सारे example exercises और extra resources दे गए है जहां से आप उसे असारी से पढ़ सकते हैं third number यह book है hacking the art of exploitation by john erection महुत से लोग खुद को hacker कहते हैं लेकिन कुछ के पास strong technical foundation होती है जो वास्तों में आधे बढ़ने के लिए आवज़ चुक होती है इस book में सीख के बारे में कुछ जान करें दे गई है यह book आपको cable upload के मामले नहीं देती बल्कि एक मजबूत foundation बनाने की कोश्च करती है ताकि आप hacking के अपने तरीकों के बारे में सोच सके इस book में आपको linus के लिए CD आती है जो आपकी मदद करती है प्रैक्टिस करने के लिए जो भी आपने इसमें पढ़ा है फूर्त नमर के book है The Web Application Hackers Handbook hacking creative problem को सुझ जाने की एक कला है चाहे इसका मतलब कठीन समयस्य का unconventional समादन खोजना हो या ढूनना loopholes बहुत complex programming में इस book में बहुत से technique के बारे मताया है अटेक और protect करने के लिए web application को यह book दोनों के लिए beginners और intermediates के लिए एक best book है कुछ section आपको अपना code बनाने मदद करते है और example है C++, ASP.NET और Java में फिफ्ट नमर ही book है Hacking Made Easy by Rajendra Maurya यह book उन सभी लोग के लिए है जो directly या indirectly रूप से computer से related है यह beginners और professional के लिए बहुत useful है और हो बहुत सारे तरिक कीवे और तकनीके प्रदेशित करती है जैसे की hackers hacking कैसे करते है और present में black hat hackers कैसे बच सकते है यह book भी बहुत useful है आपको इस book को भी पढ़ना चाहिए 6th number की book है The Ethical Hack A Framework for Business Value of Penetration Testing by James S. Tiller यह book explain करती है methodologies को framework को चुकि एक ethical hacker को employer करना चाहिए और organization में ताकि वो security बहुत hard कर सके इस book में जहातर business को protect करने के लिए बता रहा है यह book भी अच्छी book है आपको इस book को भी पढ़ना चाहिए 7th number की book है hacking, computer hacking, security testing, penetration testing and basic security इस book में आप the different types of hacker, the different types of attack, the proven step and techniques that are best hacker uses, penetration testing, wifi hacking, smartphone hacking यह book basic principles से लेकर जटिल तकनीकों और method तक सभी तरह से जाती है जिनका व्योग आप hack करने के लिए कर सकते हैं यह book simple language का अप्योग करती है जिसे beginner लोग आसानी से समझ सकते हैं और बिना complex details छोड़े आप अच्छे से सीख सकते हैं दोस्तों आपको यह वीडियो कैसे लगी कमेंट करके जरू बताना और जाने से पहले चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना और बैल नोटिफिशन ओन कर देना ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो डालू आपके पास उसके पास उसका नोटिफिशन आ जाए तो मिलते हैं अ